हेलो स्टूडेंट, आज हम आपको बताने जा रहे हैं playing with numbers. Playing with numbers means होता है नंबरों के साथ प्ले करना। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, find the values of A B C. आपको क्वेश्चन में ए बी सी की वैल्यू फाइंड करके लानी है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, ए पार्ट में सॉल्व कर रहा हूँ, टू फाइव ए फोर, और नीचे नंबर्स आपको दिए हैं बी वन सेवन और नाइन। इन नंबरों का आपको ऐड करना है। तो देखिए ऐड जो है इसका नंबरों का कैसे किया जाता है। पहले फोर है और नाइन उसके नीचे लिखा है बी, यानी इसका आंसर बी है। ए और सेवन में, ए और सेवन में ऐड करेंगे, ए और सेवन का ऐड टू आएगा। फाइव और वन का add C, two and B को ऐड करेंगे तो फाइव आएगा। अब देखिए कैसे, जैसे फोर और नाइन को ऐड करते हैं तो नाइन एंड फोर थर्टीन होते हैं, तो थर्टीन को यहाँ बी के नीचे लिखा जाएगा, थर्टीन का थ्री कैरी वन। अब वन कैरी को इधर सेवन में ऐड करेंगे तो एट हो जाएगा। अब एट में कितना ऐड करें कि इधर टू आ जाए, यानी आपको टू लाना है इधर। तो हमने ए के ऊपर, ए के ऊपर फोर लिखा, क्योंकि एट और फोर ट्वेल्व होते हैं, क्योंकि इधर से एक वन कैरी का तो सेवन और वन एट हो गए। अब हमको फोर की ज़रूरत और है, तो सेवन और वन कैरी का एट, एट में फोर ऐड किया है तो ट्वेल्व आ गया। एट और फोर ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू कैरी वन, ये वन कैरी मैंने यहाँ पर लिखी है। अब फाइव और वन कैरी का सिक्स और वन सेवन, तो कुल मिला के यहाँ ए के स्थान पर मैंने फोर लिखा तो ए की वैल्यू मिल चुकी है फोर। इधर बी के नीचे इन दोनों का ऐड करने पर थ्री आया तो बी की वैल्यू हमको मिल चुकी थ्री। अब इधर फाइव और वन सिक्स और वन सेवन, ये आपको सी की वैल्यू मिल गई। अब यहाँ टू और बी का ऐड फाइव आ रहा है तो बी की वैल्यू हम पहले निकाल चुके हैं थ्री, तो इस बी के स्थान पर थ्री लिख देंगे तो थ्री और टू फाइव हो जाएगा। तो कुल मिला के हमको ए बी सी की वैल्यू फाइंड करनी थी, जो कि A is equal to four, B is equal to three and C is equal to seven, ये फाइंड होके आ गई, that is your answer.
अब इसका सेकंड पार्ट देखिए। सेकंड पार्ट में इधर ए सेवन बी, ए के नीचे थ्री है और यहाँ सेवन के नीचे नाइन है, बी के नीचे एट। अब इन दोनों का टोटल सिक्स है, सेवन नाइन का टोटल सी है, ए एंड थ्री का टोटल फाइव है। तो यहाँ देखिए ये टोटल नहीं माइनस है, सॉरी माइनस है, यानी बी में से एट माइनस करेंगे सिक्स, सेवन में से नाइन माइनस करेंगे सी और ए में से थ्री माइनस करेंगे फाइव। अब आप देखिए यहाँ सिक्स लिखा हुआ है बी और एट के नीचे, तो देखिए बी में से एट माइनस करें तो सिक्स आ जाए, तो बी के ऊपर कौन सा नंबर लिखा जाए, कौन सा डिजिट लिखा जाए कि सिक्स आ जाए। तो हमें मालूम है कि फोर लिखने से सिक्स आ जाएगा, फोर्टीन में से एट माइनस करेंगे तो सिक्स आएगा। अब एक कैरी हमने इधर से लिए तो इधर सिक्स रह जाएगा, तो सिक्स में से नाइन माइनस नहीं हो सकता है, तो इधर से बगल से फिर एक कैरी ले लेंगे तो सिक्सटीन कर देंगे, सिक्सटीन में से नाइन माइनस करेंगे तो सेवन। अब इधर फाइव लाना है तो इधर कितना लिखा जाए एक ही स्थान पर नाइन, क्योंकि एक कैरी इधर से ली तो यहाँ एट हो गए, तो एट में से थ्री माइनस करेंगे तो फाइव, क्योंकि इधर हमने कैरी ली है तो नाइन में से वन माइनस करना पड़ेगा, एक कम करना पड़ेगा, तो इधर से आठ बचा, आठ एट में से थ्री माइनस करेंगे तो फाइव। तो कुल मिला के बी की वैल्यू हमको फाइव मिल गई, सी की वैल्यू सेवन मिल चुकी और ए की वैल्यू नाइन। यही आपका आंसर है। A is equal to nine, B is equal to four and C is equal to seven. अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर सी, देखिए इसका सी पार्ट यहाँ लिखा हुआ है, ये मल्टीप्लाई वाला क्वेश्चन है, पहला ऐड वाला, फिर माइनस, फिर मल्टीप्लिकेशन। ए सेवन और three multiply C and eight, तो इसका मल्टीप्लाई एट का मल्टीप्लाई किया है इन तीनों Numbers में तो आपका आया है, या ए है, बी है, सेवन है, थ्री है। उसके बाद सी का मल्टीप्लाई जब इसमें किया है तो यहाँ पर बी है, थ्री है, बी है, फिर टू है, इसका टोटल किया है तो ये टोटल लिखा हुआ है, यहाँ ए है, यहाँ सी है, यहाँ वन है, यहाँ टू है, यहाँ थ्री है। तो कुल मिला के इसका देखिए मल्टीप्लाई करते हैं, एट का सबसे पहले थ्री में मल्टीप्लाई, तो एट थ्री या ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का यहाँ फोर लिखेंगे, कैरी टू बचे। अब एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स और टू कैरी का फिफ्टी एट, फिफ्टी एट का एट यहाँ पर आएगा, कैरी फाइव। अब यहाँ थर्टी सेवन है तो यहाँ ए की वैल्यू फोर निकाल चुके हैं, तो इस ए के स्थान पर हम बी के राइट फोर, फोर लिख सकते हैं, क्योंकि ए की वैल्यू फोर मिल चुकी है। तो एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू और फाइव थर्टी सेवन। अब इसके बाद देखिए ए की वैल्यू हमको मिल चुकी, बी की वैल्यू भी मिल चुकी, और बी और बी का ऐड करेंगे तो यहाँ सी की वैल्यू भी मिल जाएगी, और वही आपको फाइंड करके लाना था ए बी सी की वैल्यू। तो देखिए इधर फोर लिखा है तो फोर का फोर आ जाएगा, तो यहाँ ए लिखा हुआ तो ए के नीचे फोर लिख देंगे। इधर बी और बी यानी बी की वैल्यू एट आ चुकी है तो यहाँ भी एट लिखा जाएगा, क्योंकि बी लिखा हुआ है नीचे। तो एट और एट को ऐड करेंगे तो सिक्सटीन, सिक्सटीन का six carry one, one carry यहाँ पर लगाएंगे। सेवन और वन एट और थ्री इलेवन का वन कैरी वन, वन यहाँ पर लगाएंगे। फिर थ्री और वन कैरी का फोर हो गया, फोर और एट को ऐड करेंगे तो ट्वेल्व का टू कैरी वन और टू और वन कैरी का यहाँ थ्री हो गया। तो देखिए कुल मिला के स्टूडेंट ए की वैल्यू फोर है, बी की वैल्यू एट है और सी के नीचे सिक्स लिखा है तो सी की वैल्यू सिक्स है। यही आपको फाइंड करके लाना था, यानी इन क्वेश्चनों में आपको A and B and C की वैल्यू फाइंड करके लानी थी। तो ये जो चैप्टर है Playing with Numbers, यानी इसी प्रकार से नंबरों के साथ प्ले करना होता है, कहाँ कौन सा डिजिट रखा जाए कि जिससे हम अपने उद्देश्य की ओर, ऑब्जेक्ट की ओर पहुंच सकें। तो कुल मिला के इसमें थोड़ा सा दिमाग दौड़ाने की ज़रूरत है। हालांकि कठिन नहीं है, हार्ड नहीं है, न्यूमेरिकल सिंपल है, लेकिन आपको सोचना है कि इस नंबर में कितना ऐड करें कि नीचे वाला नंबर आपको प्राप्त हो जाए। तो ये Playing with Numbers हैं। आज मैंने आपको इसमें फर्स्ट क्वेश्चन ऐड वाला सॉल्व किया है, सेकंड क्वेश्चन आपको सब्ट्रैक्ट वाला सॉल्व किया है और थर्ड क्वेश्चन मल्टीप्लिकेशन का सॉल्व किया है। इसके बाद Playing with Numbers में कुछ और न्यूमेरिकल हैं स्टूडेंट्स, वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करके यूट्यूब पे मैं अपलोड करूंगा, आप देख सकते हैं।
और इनसे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Thank you, जय जिनेन्द्र।